नमस्कार दोस्तों, चलिए सुनते हैं आज मालती जोशी की लिखी कहानी जिसका नाम है रेतमहल। चलिए कहानी शुरू करते हैं। दरअसल शुरुआत ही कुछ गलत हो गई थी। मुश्किल तो ये था कि आलोक की समझ में ही नहीं आ रहा था कि गलती कहाँ हुई है। संसार के लाखों लोगों की तरह उसने भी प्रथम मिलन यामिनी की अधीरता से प्रतीक्षा की थी। ढेरों सपने संजोए थे। उन्हीं सपनों में ऊब डूब होता हुआ वो कमरे में आया था। कमरे में मीरा उसकी प्रतीक्षा कर रही थी, पर उसके चेहरे पर आवेग, उत्कंठा या अधीरता का लवलेश भी नहीं था। उसकी मुद्रा ऐसी थी जैसे वो मजबूरन इस कमरे में बैठी हो। अपनी नव परिणीता पत्नी के चेहरे से टपकती बेजारी को उसने लज्जा का ही आवरण मानकर धीरे से दरवाज़ा बंद कर लिया। इसके बाद उसने अलमारी खोलकर वो पैकिंग निकाली जिसे उसने बड़े यत्न से सबकी नज़रों से छिपा कर रखा था। दोस्तों की खास हिदायत थी कि इसे पहली रात को अकेले में खोलना, सिर्फ बीबी के सामने। इसीलिए उस पैकिंग को खोलते हुए उसकी उत्सुकता चरम सीमा पर पहुंच गई थी। जैसे ही आखिरी आवरण हटा, उसकी आंखें संकोच से एक बारगी झुक गईं। वो एक खूबसूरत टेबल लैंप था जिसे एक प्रणयी युग्म ने अपनी बाहों में थाम रखा था। कांच से ढला उनका शरीर सौष्ठव देखते ही बनता था और उनकी प्रणय भंगिमा इतनी उत्तेजक थी कि उसने चोर नज़रों से पत्नी की ओर देखा। वो निरपेक्ष भाव से मेजपोश की कढ़ाई का मुआयना कर रही थी। उसे थोड़ी निराशा हुई, पर अगले ही पल अपनी निराशा झटकते हुए उसने लैंप को प्लग में फिट कर दिया और कहा, यार लोगों ने देखो क्या तोहफा दिया है। कल दूसरे प्रेजेंट्स के साथ सबके सामने खुलता तो क्या होता। उन लोगों ने तो देते समय ही जता दिया था। मीरा ने तटस्थ भाव से कहा। हाँ, किस कदर शैतानी पर उतर आए थे सबके सब। कुछ जोक्स तो वाकई नॉनवेज किस्म के थे। उसे खुद संकोच हो आया था। कनखियों से नववधू की ओर देखा था, पर वो ना तो मुस्कुराई थी न शर्माई थी। उसके दोस्तों ने टिप्पणी भी की थी, प्रोफेसरनी तो एकदम ड्राई लगती है यार, उसे ट्रेंड करने में ही तेरी आधी जिंदगी बीत जाएगी। उसे तब दोस्तों की बात अच्छी नहीं लगी थी। लगा कि वे लोग जरा ज़्यादा ही खुल गए थे। ज़रूरी नहीं है कि हर किसी को उस स्तर का मजाक अच्छा लगे। फिर मीरा तो वैसे भी साहित्य में PhD है, उसका गंभीर होना स्वाभाविक है। पर अब यहाँ कमरे के इस एकांत में बैठी उस महिला को देखकर लग रहा था शायद वे लोग ठीक कह रहे थे, वरना ये भी कोई बात हुई कि आज भी गंभीरता ओढ़े बैठी रहे, भावनाओं का कोई ज्वार उसे आंदोलित न करे।
कमरे में एक संवादहीनता की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। कुछ तो उस सन्नाटे को तोड़ने के लिए और कुछ माहौल बनाने के लिए आलोक ने कहा, तुम्हारी सहेलियों ने तुम्हें कोई चुलबुला तोहफा नहीं दिया? मेरी सहेलियां अब फुर्सत में थोड़ी ही हैं, अपने बाल बच्चों को लेकर कब से ससुराल में रच बस गई हैं। मेरा मतलब तुम्हारे स्टाफ से था। नौकरी में तो कुलीग्स होते ही हैं जो दोस्त यार बन जाते हैं। मैंने अपने स्टाफ को इनवाइट ही नहीं किया। क्या बात करती हो, सच कह रही हूँ। गुंजाइश ही कहाँ थी। दोनों बहनों के ससुराल वालों से और भाभी के पीहर वालों से ही घर भर गया था। ऊपर से इतनी लंबी चौड़ी बारात थी। मेरा स्टाफ उस भीड़ में कहाँ खड़ा होता, कौन उनकी आओ भगत करता। ये चोट अप्रत्याशित थी। आलोक को तिलमिला उठा। उसका मन हुआ अभी पापा के सामने जाकर खड़ा हो जाए और कहे, आपने तो अपनी जिद पूरी कर ली, अब आइए और अपनी बहुरानी के मुखारबिंद से झड़ते वचनों को बटोर लीजिए। आलोक का शुरू से आग्रह था कि विवाह समारोह बहुत सादा हो, कन्या पक्ष के यहाँ गिने चुने लोग ही जाएं, बाकी लोगों के लिए छोटा मोटा रिसेप्शन दे दिया जाए। पर पापा नहीं माने। बोले, जिसे देखो वही शाही सरंजाम कर रहा है, उससे जरा भी उन्नीस करेंगे तो खर्च भी होगा और भद भी पिटेगी। लड़की की शादी में तो खैर मजबूरी होती है। मंजू की शादी में झक मारकर सब नाटक करना पड़ा था। कल को अंजू की शादी होगी तब भी करना पड़ेगा। इस समय तो अपने पास चॉइस है। वो चुप हो गया था। किसी और की शादी होती तो वो जिद पर अड़ जाता, पर अपनी ही शादी में हंगामा करना उसे अच्छा नहीं लगा। फिर मम्मी पापा इस बात पर राजी हो गए थे कि बारात का आकार बहुत छोटा होगा, फालतू भीड़ नहीं होगी। पर ऐसा होता कहाँ है। पापा के दोस्त, मम्मी के कलीग्स, मंजू के स्कूल कॉलेज के दोस्त और दफ्तर वाले, इनके अलावा नाते रिश्तेदार, अड़ोसी पड़ोसी सबको वहीं तो पहुंचना था। लोकल शादी में यही तो होता है, फैलाव इतना हो जाता है कि समेटे नहीं सिमटता। मीरा ने सच ही कहा था, बारात तो सचमुच बहुत लंबी चौड़ी थी। वो खुद इस बात पर शर्मिंदा था। उसके सारे आदर्श धरे रह गए थे। लेकिन ये बात आज ही कह देना क्या इतना ज़रूरी था? ससुराल और पीहर के इन शाश्वत झगड़ों के लिए क्या आज ही मुहूर्त रह गया था? आलोक सारी रात किसी रूठे हुए बच्चे की तरह मुंह फुलाए रहा। मीरा के मुंह से निकला हुआ कड़वा सच उसे बुरी तरह आहत कर गया था। पर यह गनीमत था कि मीरा ने केवल आंशिक सच ही बोला था। अगर वो पूरा सच उगल देती तो आलोक शायद कमरे में भी ना ठहर पाता। मीरा ने अपने कॉलेज से किसी को भी शायद इसलिए आमंत्रित नहीं किया था क्योंकि उसे इस रिश्ते पर बेहद शर्म आ रही थी। इस संबंध के लिए उसने बहुत मजबूरी में हाँ की थी। परिवार वालों पर अपना आक्रोश जताने का एक ही तरीका उसके पास था कि अपने हिस्से के सारे कार्ड्स उसने माँ और भाभी के सामने फाड़कर चूल्हे में झोंक दिए थे।
उसके लिए घर वर ढूंढने का पवित्र कर्तव्य भैया भाभी बड़ी तत्परता से निभाते थे। हर 4-6 महीने बाद एक नामाकूल सा रिश्ता लेकर उपस्थित हो जाते थे। फिर खूब चकचक होती, बहसबाजी होती और दोनों मुंह फुलाकर चले जाते। अगले 6 महीने तक इधर का रुख न करते। फिर किसी दिन अलग गृहस्थी बसा लेने का अपराध बोध उन्हें कचोटने लगता और वो फिर से वर ढूंढने में लग जाते। यदि इस बार मीरा ने हाँ न की होती तो ये क्रम शायद सदियों तक चलता रहता। 4 महीने की लंबी चुप्पी के बाद इस दिन भैया भाभी अवतीर्ण हुए थे। हमेशा की तरह उनके हाथ में एक बहुत अच्छा प्रपोजल था और वे उसकी प्रशंसा में गदगद हुए जा रहे थे। लड़का BCom LLB है, सेक्रेटेरिएट में UDS है, साल 2 साल में ऑफिस और सुपरिंटेंडेंट बन जाएगा। तरक्की करता चले तो एक दिन अंडर सेक्रेटरी भी बन सकता है। पिता पंचायत विभाग में थे, अब पेंशन ले रहे हैं। माँ टीचर है, क्वार्टर माँ के नाम है। उनके रिटायर होने पर लड़के के नाम हो जाएगा। 2 बहनें हैं, एक की शादी हो गई है, दूसरी के पैर में थोड़ा ऐब है, शादी नहीं हो पा रही है। उसी की आस में लड़का इतने दिन कुंवारा बैठा रहा। वैसे वो लड़की भी किसी कंप्यूटर सेंटर में काम करती है। अम्मा तो वर्णन सुनकर जैसे निहाल हो गईं। उनकी प्रसन्नता देखकर ही मीरा के तन बदन में आग लग गई। बोली, अम्मा तुम्हारा बस चले तो मुझे किसी चपरासी से भी ब्याह दोगी। तो तुझे बिहाने अब कौन सा राजकुमार आएगा, मैं भी तो सुनूं। अम्मा, राजकुमार मुफ्त में नहीं मिलते, उनके लिए बोरी भर रुपये खर्च करने होते हैं जो मेरे पास नहीं हैं। और राजकुमार ऐसे वैसों को नहीं ब्याहते, उन्हें तो परी चाहिए, परी। भैया की बात तो वो जैसे तैसे जब्त कर गई थी, पर भाभी की बात शूल जैसी गड़ गई। तिल मिलाकर बोली, भाभी परी नहीं हूँ मैं, पर इतनी बदसूरत भी नहीं कि ढंग का लड़का ना मिले। तुम्हारी तरह समय से शादी हो जाती तो मैं भी अपना रंग रूप सहेज कर रखती, पर मेरा सब कुछ तो अम्मा की गृहस्थी ने सोख लिया है। मेरी आधी उम्र तो इसी गोरख धंधे में निकल गई है। कोई ऐसी 50 की नहीं हो गई हो जो इतनी हाय तौबा मचा रही हो। भाभी बोली, 50 की हो जाऊंगी तो तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा, फिर हर साल 6 महीने बाद इस तरह का टुटपुंजिया रिश्ता लाने की जहमत नहीं उठाना पड़ेगी। ओहो, ऐसे स्टॉप it, भैया जोर से दहाड़े, क्या कंजरों की तरह लड़ रही हो? और बिट्टो, एक बात साफ सुन लो, 4 लोग टोकते हैं इसलिए यहाँ चला आता हूँ, वरना मुझे अपमानित होने का कोई शौक नहीं है। अगर तुम्हारा यही रवैया रहा तो आगे से इस झंझट में नहीं पड़ूंगा। बड़ी मेहरबानी होगी।
मीरा ने कोहनी तक दोनों हाथ जोड़ लिए। भैया तुनक कर बाहर जा खड़े हुए। भाभी ने आंचल फैलाकर अम्मा के पैर छू लिए। क्या करें अम्मा जी, हमारा तो बहुत मन करता है, पर किसी को हमारा यहाँ आना सुहाता ही नहीं, तो क्या करें। अम्मा बिसुरती हुई भाभी को आशीषती रही। मीरा से ये नाटक न झेला गया, वो कमरे में चली गई। वहाँ खड़ी रहती तो शायद भाभी का मुंह नोच लेती। पूरी जादूगरनी है। आते ही भैया पर ऐसा जादू किया कि 3 महीने के भीतर अलग गृहस्थी बसा ली। उन दिनों अम्मा इसलिए भैया की शादी से कतराती थीं, शायद जानती थीं कि ऐसा ही होगा, पर नाते रिश्तेदारों ने तो पहुंचना शुरू किया कि क्या लड़के को बूढ़ा कर दोगी। बाद में तो भैया खुद इधर उधर कहते सुने गए कि मेरा जन्म तो बाप की गृहस्थी पार लगाने के लिए ही हुआ है। उन दिनों मीरा बीए के दूसरे वर्ष में थी। उसी ने पहल की और आग्रह किया कि मैं तो एमए करके ही शादी करूंगी, तब तक भैया को क्यों रोका जाए। भाभी के पिता भी तब कितनी चिकनी चुपड़ी बातें करते थे। बहन जी चिंता क्यों करती हो, दोनों मिलकर कमाएंगे तो आपका घर भर देंगे। अच्छा, घर भरने के लिए आई थी उनकी बेटी, यहाँ का भी सब ढोकर ले गई। मीरा का भगवान ही जानता है कि उसने कैसे अपनी पढ़ाई पूरी की, नौकरी के लिए उसने कितने पापड़ बेले। आज भैया बोरी भर भर रुपये की बात करते हैं, पिछले 10-12 सालों में वो कितना रुपया कमा चुकी है। पर अम्मा की गृहस्थी और अम्मा की दुनियादारी निभाने में सब खर्च हो गए। बड़ी बहनों को तो भैया से कभी एक धेले की भी आस नहीं रही। तीज त्योहार सब मीरा ही निपटाती रही। स्कूटर स्टार्ट होने की आवाज़ से मीरा ने जाना कि भैया भाभी चले गए हैं। भीतर आते ही अम्मा ने उसे आड़े हाथों लिया। बेचारा कहाँ कहाँ से रिश्ते ढूंढ कर लाता है और तू ऐसी नाशुक्री है कि कभी सीधे मुंह बात नहीं करती। तेरे मन में क्या है आखिर, पता तो चले। तू कब तक मेरी छाती पर मूंग दलती रहेगी? तेरी वजह से यहाँ पड़ी हूँ। तू एक बार दफ़ा हो जाए तो बेटे के घर बैठकर आराम से पोते पोती खिलाऊंगी। पता नहीं मेरी तकदीर में वो दिन लिखा भी है या नहीं। ज़्यादा ऊंचे सपने मत देख अम्मा। तुम क्या सोचती हो, वे लोग तुम्हें सर आंखों पर बिठा लेंगे, तुम्हारी रोज आरती उतारेंगे, तुम्हारे पैर धो धो कर पिएंगे। इस धोखे में मत रहना अम्मा, 2 ही दिनों में उनके तानों से तुम्हारा कलेजा छलनी हो जाएगा। तो तू कौन सा मुझे निहाल किए दे रही है? मीरा अवाक होकर देखती रह गई। स्थितियां उसकी सहन शक्ति के बाहर न हो गई होती तो शायद मीरा अब भी शादी के लिए हाँ ना करती। वो इस घर में आई थी अपनों से तिरस्कृत होकर, आहत और अपमानित होकर, पर यहाँ वालों ने उसे हाथों हाथ लिया, प्यार के आवेग से उसे सराबोर कर दिया। दोनों नंदे उसके आगे पीछे डोलती रहती। मंजू की दोनों लड़कियां उसका पल्लू थामे रहती। सास हरदम उसकी इच्छा का मुंह जोती रहती। पापा जी दूर से ही लाड़ जताते, कभी कोई मिठाई लाते, कभी कोई मैगजीन ले आते। एक दिन तो वे बच्चों के लिए पिक्चर के टिकट ही खरीद कर ले आए।
सास ने तो उस दिन उल्हाना भी दिया था, बहू रानी के लिए अपनी ओर से पिक्चर का प्रोग्राम बन रहा है। मेरी लड़कियों ने तो जब भी सिनेमा के लिए पैसे मांगे हैं डांट ही मिली है। अम्मा होती तो इस बात पर महाभारत हो जाता, पर उसने देखा सास के उल्हाने में कोई कड़वाहट नहीं थी। वो हंस रही थी जैसे ये कोई मजाक हो, और अंजू मंजू भी उस मजाक का पूरा लुत्फ उठा रही थीं। वो जैसे पूरे घर की चेतना का केंद्र बनी हुई थी, और आलोक वो तो उसके आगे पीछे बिछा जा रहा था। उतने प्यार की तो उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी, ना ही उसे इसकी आदत थी। तीसरी कन्या के रूप में जन्म लेने का अपराध किया था उसने, इसीलिए घर में सदा अनादर ही मिला। फिर उसके जन्म के 2-3 साल बाद ही बाबूजी को कंपलसरी रिटायरमेंट का दंड भुगतना पड़ा। इस दुर्घटना के लिए भी उसे ही दोषी ठहराया गया। वे 2-3 साल बड़े कसाले में बीते। तब माँ का रोष रह रहकर उस पर ही उतरता था। भैया की नौकरी के बाद हालत तो कुछ सुधरी तो बाबूजी चल बसे। फिर दोनों लड़कियों की शादी की चिंता ने अम्मा को जर्जर कर दिया। दोनों बड़ी बहनों की शादी के बाद अम्मा का आक्रोश झेलने के लिए घर में वही रह गई थी। तब एक क्षीण सी आशा थी कि भैया की शादी के बाद वातावरण में कुछ बदलाव आएगा, पर बहू का सुख माँ 3 महीने से भी अधिक नहीं भोग पाई और भैया अलग हो गए। इस घटना ने माँ और बेटी दोनों को कड़वाहट से भर दिया। दिन भर दोनों में ठनी रहती। 24 घंटे वो घर और बाहर खट रही थी, पर प्यार के दो बोल उसके लिए दुर्लभ थे। और यहाँ तो अनायास इतना सारा प्यार उसकी झोली में आ गया था कि उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि इसका क्या करे। प्यार करना शायद उन लोगों की फितरत में ही था। घर से बाहर भी उनके संबंधों का फैलाव दूर दूर तक था। रोज ही निमंत्रण आते, सुबह शाम किसी न किसी के यहाँ जाना होता था। दोनों नंदें मनोयोग से उसे सजाती संवारती। कभी मंजू अपनी साड़ी पहनने के लिए कहती तो कभी अंजू अपना अमेरिकन डायमंड का सेट उसे पहना देती। किसी ज़माने में उसे भी अपनी भाभी को सजाने का बड़ा चाव था, पर उन्होंने कभी लिफ्ट नहीं दी। वो घाव मन में अब भी कर सकता था, इसीलिए अपनी नंदों को उसने कभी मना नहीं किया, पर उन लोगों के साथ वो कभी सहज नहीं हो पाई। और जब कहीं से लौटने के बाद सास उन दोनों की नज़र उतारती तो उसे और भी अटपटा लगता। नज़र लगने लायक तो उसका चेहरा कभी नहीं था। शायद ये उनकी ममता का ही अक्स था जो उसे सुंदर बना देता था। जब भी वो तैयार होती, आलोक को निर्निमेष उसे देखता रहता। उसकी वो अपलक चितवन उसे अविचलित कर जाती। जब कहीं से लौटकर वो निढाल होकर पड़ जाती तो वो पास बैठकर उसके गाल सहलाता, बालों पर हाथ फेरता, बार बार पूछता, थक गई ना?
एक दिन उसने कह ही डाला, मैं थकती नहीं हूँ जी, दरअसल बोर हो जाती हूँ। I know, I know, इतने सारे अजनबियों को झेलना बहुत कठिन होता होगा, मैं जानता हूँ, पर थोड़े ही दिनों की बात है, फिर ये लोग अजनबी नहीं रह जाएंगे। ये लोग हमारे बहुत अपने हैं, इसीलिए तो मना नहीं करते। मुझे तो लग रहा है कि मेरी छुट्टियां बर्बाद हो रही हैं, सिर्फ यहाँ वहाँ खाना खाने के लिए घर बैठने की क्या ज़रूरत थी। कहीं जाना चाहती हो? यस, अगर पॉसिबल हो तो। बहुत मुश्किल में डाल दिया था मीरा ने। आलोक को तो मम्मी पापा से बात करते संकोच हो रहा था। शादी में कोई ख़ास हंगामा नहीं किया गया था, फिर भी उसका और पापा का दोनों के खाते खाली हो गए थे, इसलिए छुट्टी लेकर वो चुपचाप घर में बैठ गया। पर अब जबकि मीरा ने खुद इच्छा जाहिर की है। अंजू ने बड़ी समझदारी से इस समस्या को हल किया था। 10,000 रुपये लेकर आलोक मीरा को मुंबई घुमाने ले गया। उसे आशा थी कि घर से दूर जाकर मीरा के मन में प्रसुप्त प्रेरणा भावना जाग उठेंगी, पर उसे तो निराशा ही हुई। मीरा तो घर से दूर इसलिए आई थी कि इतने लोगों के निरंतर संग साथ से उसे घबराहट होने लगी थी, उसका दम घुटने लगा था। मुंबई से लौटते हुए आलोक का मन चाहे भारी रहा हो, पर वो काफ़ी हल्का महसूस कर रही थी। वहाँ से वो खाली हाथ भी नहीं आई। मम्मी पापा, अंजू मंजू, रिंकी पिंकी सबके लिए उपहार लाई थी। सास तो एकदम धन्य हो गई। 10,000 खर्च हो गए, कोई बात नहीं, बहू में कुछ चेतना तो जागी, नहीं तो अब तक तो सारा वन वे ट्रैफिक ही चल रहा था। आलोक ने ये बात किसी पर जाहिर नहीं होने दी कि उपहारों की पेशकश उसी ने की थी। माँ की आंखों से छलकती खुशी को देखकर उसे लगा कि उसका भ्रम सार्थक हुआ है। ज्यों-ज्यों दिन आगे सरकते जा रहे थे, मीरा का मन संशय में ऊब डूब होने लगा। पिछले दिनों वो अपने परिवेश से एकदम कट गई थी। एक महीने के अज्ञातवास के बाद कॉलेज जाकर सबका सामना करने में उसे घबराहट महसूस हो रही थी। वो चाहती तो छुट्टी बढ़ा सकती थी। बरसों बाद उसे इतने इत्मीनान की जिंदगी जीने का मौका मिला था। न कॉलेज की हाय तौबा, न घर की आपाधापी, न प्रिंसिपल की धौंस, न अम्मा की चकचक। इस आराम की, सुकून की तो उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी, पर इस आराम से वो धीरे धीरे ऊबने लगी थी। घर की चार दीवारी में बंद रहने की आदत कब से छूट गई थी। जिस दिन ज्वाइन करना था, पापा जी सुबह सुबह बाजार जाकर 2 किलो मिठाई ले आए। बोले, शादी के बाद पहली बार जा रही हो, खाली हाथ मत जाना। मम्मी जी ने उसके लिए स्पेशल टिफ़िन बनाया, अपनी 2 चीज़ें पहनने के लिए दी। अंजू ने उसके लिए दरवाजे पर लगी चमेली का गजरा गूंथ दिया। आलोक ने सुबह मुंह अंधेरे उठकर उसकी TBS चमका दी थी। सबने मिलकर उस दिन को एक उत्सव का रूप दे दिया था। इतना हंगामा तो उस दिन भी नहीं हुआ था जिस दिन उसने पहली बार नौकरी ज्वाइन की थी।
इस हंगामे से एक फ़ायदा ज़रूर हुआ, उसकी घबराहट काफ़ी हद तक कम हो गई। जब वो चलने लगी तो आलोक ने हौले से पूछ लिया, अकेले चली जाओगी ना? नौकरी को कितने साल हो गए जानते हैं? आलोक बुरी तरह झेप गया। बाद में रास्ते पर आने के बाद एहसास हुआ कि अकेले चलने की आदत सचमुच छूट सी गई है। पिछले दिनों जब भी घर से बाहर निकली, साय की तरह कोई ना कोई साथ रहा है। और तो और अपनी TVS की सवारी भी वो शायद एक महीने के अंतराल के बाद कर रही है। कॉलेज में पांव रखते ही सबने उसे आड़े हाथों लिया। बधाई तो बाद में दी, पहले खूब लालत मलानत की। मिठाई का पूरा डिब्बा चट करने के बाद जोरदार पार्टी वसूल की। सबके सब आलोक को देखने के लिए उत्सुक थे। ये तो अच्छा हुआ आलोक ने मिठाई के डिब्बे के साथ चुपके से एल्बम भी उसके बैग में रख दिया था। उसकी शादी में किसी को इतनी उत्सुकता होगी ये तो उसने सोचा ही नहीं था। लोग बाग बड़ी अधीरता से पन्ने पलट रहे थे। रेणुका बोली, what a handsome boy, शायद इसीलिए तूने हमें शादी में नहीं बुलाया। सोचा होगा हमारी नज़र लग जाएगी। क्यों? क्या आलोक को सचमुच हैंडसम है? उसने तो इस दृष्टि से कभी सोचा ही नहीं। उसे खुद अपनी भी तो खबर कहाँ है। सबके सब उसकी निखरी निखरी रंगत और उसके भरे भरे चेहरे की प्रशंसा कर रहे थे और उसे आश्चर्य हो रहा था। जब शोर शराबा ख़त्म हो गया तो समीना ने अकेले में धीरे से पूछा, तूने इतनी चुपचाप से शादी की कि हम लोग सोच बैठे थे कि कोई ऐसी वैसी बात होगी, पर ऐसा तो कुछ भी नहीं है। जाति बिरादरी का लड़का है, घर वालों ने धूमधाम से शादी की है, फिर क्या परेशानी थी? किसी को बुलाया क्यों नहीं? सच कहूँ समीना, इस शादी में मेरा जरा भी मन नहीं था। बस अम्मा के लिए हाँ कर दी समझ लो। मुझे तो जरा भी मज़ा नहीं आया। तुझे कितना मज़ा आया ये तो तेरे चेहरे की रंगत ही बता रही है। समीना ने चुटकी ली तो मीरा बुरी तरह झेप गई। मीरा, इस बार समीना का स्वर गंभीर था। इस उम्र में शादी हो जाए यही गनीमत है। मुझे देखो, रेणुका को देखो, कब से दिया जलाकर रहे गुजर में बैठे हैं, पर इस राह से कोई गुजरता ही नहीं। पहली बार मीरा को लगा कि उसकी शादी कोई इतनी बड़ी दुर्घटना नहीं है। कम से कम रेणुका और समीना की दृष्टि से तो ये एक अच्छी घटना है। बेचारी रेणुका, पांच पांच भाई हैं पर किसी के पास फुर्सत नहीं। दो तो विदेश में ही जाकर बस गए हैं। समीना के यहाँ तो कोई देखने वाला ही नहीं है, एक अम्मी भर हैं तो वो निहायत पुराने ख्यालों की और पर्दा नशीन है। हिंदुस्तानी लड़कियों के साथ यही तो परेशानी है, अपने खोल से बाहर निकलना ही नहीं चाहती। मीरा के भैया ने कम से कम एक उपकार तो किया, कैसा भी सही उसके लिए एक लड़का तो ढूंढ दिया, पर खुशी का ये एहसास चंद घंटे भी तो साथ न दे सका। घर लौटते ही उसका मन अवसाद से भर गया। कॉलेज में सबने कहा था कि इस पार्टी से काम नहीं चलेगा, घर पर जोरदार दावत देनी होगी। सबको, यहाँ तक कि छात्राओं को भी आलोक से मिलने की उत्सुकता थी।
क्या कहकर मिलवाएगी सबसे, और इस दड़बे में किसी को कैसे बुलाएगी? कैसे कैसे सपने संजोए थे उसने, पर सब इस जी टाइप दड़बे में आकर दफन हो गए। अगर किसी बाबू की ही बीबी बनना था तो इतने दिन तक प्रतीक्षा करने की क्या ज़रूरत थी। अपने भाग्य का मातम मनाते हुए हफ्ता गुजर गया, उसे पता ही नहीं चला। उस दिन दफ्तर जाते हुए आलोक ने कहा, सुनो, आज अपनी सैलरी लेकर आओ तो पापा के हाथ में देना, उन्हें अच्छा लगेगा। ओहो, तो आज पहली तारीख है, उसे तो याद ही नहीं था, पर इन लोगों को खूब याद रहा। पहली तारीख यानी वेतन। उसका वेतन जो शायद आलोक के वेतन से ज़्यादा है। निश्चय ही सबकी नज़र उस पर होगी। वही तो ख़ास आकर्षण है, उसी के लिए तो मीरा को फूल पान की तरह सहेजा जा रहा है। इस वेतन के सहारे इन लोगों ने बड़े बड़े सपने बुन रखे होंगे। क्या पता एक आध फ्लैट बुक कर लिया हो। उसे चुप देखकर आलोक ने कहा, वैसे तुम पर कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है। मैंने तो इस घर की परंपरा की बात की थी। मैं, अंजू, मम्मी सब लोग अपना वेतन लाकर पापा के ही हाथ में देते हैं। अगर घर की यही परंपरा है तो मैं भी दे दूंगी, पर एक बात पहले बता दूं। कौन सी? आप लोग मुझसे किसी बड़े बैंक बैलेंस की आशा न रखें। बैंक बैलेंस की बात कौन कर रहा है, फिर भी बता देना मेरा फ़र्ज़ है। एक तो ये कि कॉलेज की नौकरी बहुत पुरानी नहीं है, इससे पहले तो प्राइवेट स्कूलों में ही करती थी। दूसरी, जब से भैया अलग हुए हैं घर का खर्च मैं ही चला रही थी। रोज़मर्रा के खर्च के अलावा अम्मा की हारी बीमारी और दुनियादारी सब कुछ मुझे ही देखना पड़ता था। खैर उन बातों का। एक बात और, शादी के लिए मुझे लोन लेना पड़ा है। वेतन का काफ़ी बड़ा हिस्सा किस्तों में कटता रहेगा। अच्छा हो आप पापा को पहले से बता दें। मीरा को लगा कि पल भर के लिए आलोक के चेहरे का रंग बदल गया है, शायद ये उसका भ्रम ही रहा हो। पर इसके बाद इस विषय पर कोई बात नहीं हुई। पर शायद आलोक ने अपनी माँ को ये सब बता दिया था, क्योंकि शाम को वेतन का लिफाफा देते हुए उसने ज्यों ही कुछ कहना चाहा सास ने रोक दिया और उसके सिर पर हाथ फेरते हुए बोली, कोई बात नहीं बेटा, बाप का साया सर पर ना हो तो ये सब करना ही पड़ता है। अब तुम अपने घर आ गई हो, तुम्हें किसी बात की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ तक तो सब कार्यक्रम निर्विघ्न समाप्त हो गया, पर रात को एक अनहोनी हो गई। खाना खाने के बाद पापा जी ने 100-100 के 5 नोट मीरा की तरफ बढ़ाते हुए कहा, बेटा ये तुम्हारे हाथ खर्च के लिए। अंजू एकदम चीख उठी, पापा ये पार्शलिटी है, आपने हमें तो कभी इतनी पॉकेट मनी नहीं दी। बेटे तुम तो घर की लड़की हो, ज़रूरत हो तो मुंह खोलकर मांग सकती हो, पर वो पराई लड़की है, ऐसा नहीं कर सकती। पापा, अब वो पराई कहाँ रही, अब तो इस घर की हो गई हैं, आलोक ने कहा। और ये कहते हुए उसकी नज़र बराबर मीरा पर थी। वो शायद मीरा से भी ऐसा ही कुछ कहलवाना चाहता था। मीरा चुप ही बनी रहती थी। अब भी चुप ही बनी रहती तो गनीमत था, पर उसने भी पैसे ससुर के आगे रखते हुए कहा, पापा जी अभी आप इन्हें रखिए, चाहिए होंगे तो बाद में मांग लूँगी, अभी तो अपनी ज़रूरत भर के लायक मैंने निकाल लिए हैं। बात कहने के तुरंत बाद ही उसने अनुभव किया कि महफिल का रंग उड़ गया है। ससुर के चेहरे पर आहत अभिमान की छाया दिखाई दी। अंजू और मम्मी दबे पांव वहां से चली गई थीं और आलोक वो तो कमरे में जाते ही बरस पड़ा था। इतना सत्यवादी बनने की क्या ज़रूरत थी? पापा क्या तुमसे हिसाब मांग रहे थे? अपनी समझ से मैंने कोई गलत काम नहीं किया, सच ही बोला था, मीरा ने कहा। सच बोलते समय दूसरों का अपमान करना क्या ज़रूरी है? देखो, मैंने जानबूझकर किसी का अपमान नहीं किया। सच तो ये है कि मुझे इस तरह की परंपराओं की आदत नहीं है। सुबह जब मुझे उस परंपरा के बारे में बताया था तो इसके बारे में भी बता देते। शादी के बाद खुल्लम खुल्ला ये पहली झड़प थी। दोनों 8 दिनों तक एक दूसरे से मुंह फुलाए बैठे रहे। 5-6 दिन तक बाकी घर के लोग सामान्य हो गए थे, पर मीरा का मूड उखड़ा उखड़ा ही रहा। तब सास ने एक योजना बनाई। शादी के बाद केवल एक बार 3-4 दिन के लिए पीहर गई थी। सास ने सोचा हो सकता है अपनों के बीच जाकर उसका मन बहल जाए। अब मीरा अपनी सास को क्या बताती? इतने अजनबी लोगों से वो कैसे कह देती कि वो घर जो उसका पीहर हो सकता था अब नाम शेष हो चुका है। भैया को पता नहीं क्या जल्दी थी कि मीरा की शादी के 15 दिन बाद ही अम्मा को सामान समेत उठा ले गए। मीरा को भैया के घर से कभी भी लगाव नहीं रहा, बल्कि चिढ़ ही थी। पर एक बार भोजन का निमंत्रण आया था तो मजबूरी में जाना पड़ा। अम्मा बहुत खुश नजर आ रही थीं। उस समय तो उसकी खूब आवभगत हो रही थी, पर मीरा जानती थी कि ये 4 दिन की चांदनी है। अम्मा की गृहस्थी पर तो भाभी का कानूनी हक था, पर मीरा का सामान भी भाभी ने अपने कब्जे में कर लिया था। सबका सब उठा लाने की बेशर्मी तो वो कर नहीं सकती थी। कुछ सामान मीरा का रह गया था, तो जब वो इस बार गई तो अपना कुछ खास सामान उठा लाई थी, जैसे गरम कपड़े, पुस्तकें, कैसेट्स, कुछ 100 पीसेस उठा लाई थी। 2 in 1 भैया ने खुद उठाकर दे दिया था। सारा सामान पलंग पर पटक कर वो असमंजस में पड़ गई, इन सबको रखूंगी कहाँ? वैसे तुम ये दूसरा सामान यहाँ से उठवा लो तो अब भी काफ़ी स्पेस निकल आएगी। आलोक ठीक कह रहे थे। कमरे में एक लकड़ी का बड़ा रैक था, पर उसमें दुनिया भर के पैकिंग्स पड़े हुए थे। मीरा ने उन्हें खोलकर देखने का भी कष्ट नहीं किया था। खोला तो उसमें से किचन की ज़रूरत का सारा सामान निकल आया।
भाभी ने अपने हिसाब से काफ़ी कुछ दिया था। उसने सारा सामान सास के सामने ले जाकर रख दिया। अब भी लाई हो? उन्होंने पूछा। नहीं, शादी में ही भाभी ने दिया था, खोलने का समय ही नहीं मिला। सास तो हैरत से उसे देखती रह गई। कैसी लड़की है ये, इसे अपना सामान देखने की भी ललक नहीं है। वे खुद इतनी उत्सुक होती थीं, पर बहू के सामने अपने अधैर्य का प्रदर्शन नहीं करना चाहती थीं। पर अंजू ने उनकी मुश्किल आसान कर दी। उसे तो इस तरह का परहेज बरतने की कोई ज़रूरत नहीं थी। उसने सारे बक्से खोल डाले और सामान फर्श पर बिछा दिया। उसके उत्साह का अंत नहीं था। उसने उसी शाम किचन की सारी सजावट बदल डाली। वैसे भी मीरा की सास बहुत सुगण थीं। उनकी रसोई बड़े करीने से सजी हुई थी। पीतल के, स्टील के, एल्यूमिनियम के, प्लास्टिक के जो भी डिब्बे थे साफ सुथरे और ढंग से लगे हुए थे। अचार के मर्तबान झालरदार कपड़ों से बंधे हुए रहते थे। छोटा मोटा सामान कांच की सुंदर शीशियों में रखा हुआ था। अंजू ने ये सारे संस्कार माँ से विरासत में पाए थे। अंजू ने 1.5 पाँव से उचक उचक कर सारा सामान किचन में सेट कर दिया और किचन की काया ही पलट कर दी। सब कुछ मनमाफिक जमा लेने के बाद अंजू पिता और भाई को दिखाने के लिए बुला लाई। मीरा संकोच से अपने कमरे में चली गई। वहां जाकर देखा पलंग पर सारा सामान बड़े व्यवस्थित ढंग से जमा दिया गया है। मतलब उधर बहन लगी हुई थी तो यहाँ भाई भी खाली ना बैठे थे। ये उत्साह और उमंग लोग लाते कहाँ से हैं? उसे तो लगता है जैसे उसका सब कुछ निचुड़ गया हो। आलोक कमरे में आते ही बोला, वाह, तुमने तो किचन का रूप ही बदल डाला। सब अंजू की करामात है। मीरा बोली, मम्मी पापा इतने खुश हो रहे थे, जानती हो क्यों? इतने दिनों तक तुमने सामान नहीं खोला था तो वे समझ रहे थे कि तुम्हारा अलग रहने का इरादा है। कहीं कहीं ऐसा भी होता है ना, इसीलिए। कहीं कहीं क्यों, हमारे घर में ही हुआ है। हमारी भाभी तो अपना सामान लाई ही नहीं थी। अलग होने के बाद उनके पिताजी सब कुछ नए घर में पहुंचा आए थे। मीरा, एक बात कहूँ, कभी कभी कोई ख़ास चीज़ अपने हाथ से बनाकर खिलाया करो ना, पापा बहुत खुश होंगे। मीरा बोली, ख़ास बात तो मुझे कुछ आता नहीं, आप कहें तो रोज़ का खाना बना दिया करूँगी। मैं कहूँ तो बनाओगी, तुम्हें अपने से कभी इच्छा नहीं होती। आलोक ठीक कह रहे थे। शादी के बाद से रसोई में उसका दखल नहीं के बराबर था। कभी कभार चाय बना दी या सब्जी काट दी, बाकी दोनों वक्त का खाना अंजू की मदद से मम्मी ही बनाती थीं। उन्होंने मुंह खोलकर कभी मीरा से कहा नहीं और न कभी मीरा ने पहल की। एक बात तो साफ साफ कह दूं, मीरा बोली। आलोक चौंक गए। चौंकना स्वाभाविक था। मीरा की साफ साफ बातों से उसे अब खौफ होने लगा था। फिर भी कहा, बोलो। बात यह है कि 14 साल की उम्र से जीजी की शादी के बाद से खाना बना रही हूँ, इसलिए खाना बनाना अब मेरे लिए कोई नई बात नहीं है। ये मेरा रूटीन हो गया है, उसमें शौक जैसी कोई बात नहीं है।
आलोक ने गहरी सांस भरकर विषय को वहीं समाप्त कर दिया। हाँ, इस वार्तालाप का इतना असर अवश्य हुआ कि शाम का खाना मीरा ने अपने जिम्मे ले लिया। उसकी बनाई मटर पनीर की सब्जी पड़ोस में भेजी गई। पकौड़ी वाली कढ़ी खाने के लिए अंजू अपनी सहेलियों को न्योता दे आई। हर आने जाने वाले से पापा कहने लगे, पुलाव बनाना हो तो कोई हमारी बहू से सीखे। उसे लगता है जैसे घर वाले उसकी तारीफ करने पर तुल गए हैं। दीपावली पर उसने घर में अल्पना दी तो देखने के लिए सारी बिल्डिंग को बुला लिया गया। आलोक के सुझाव पर उसने पापा के लिए स्वेटर बुना तो वे पूरे मोहल्ले में नुमाइश कर आए। अंजू के जन्मदिन पर आलोक एक महंगा सूट ले आया था, पर नाम उसने मीरा का ही बताया। सारी सखियों में अंजू की भाभी अपनी चॉइस और जेनरस नेचर के लिए मशहूर हो गईं। परिवार वाले उसे अपने आप में समो लेने की प्राणपण चेष्टा कर रहे थे, पर वो जल में कमल पत्र की भांति अलग थलग ही बनी रही। इस तरह टूटकर प्यार करना तो उसने कभी सीखा ही नहीं था। स्नेह का उचित आदान प्रदान न हो तो ऊष्मा के स्रोत भी सूखने लगते हैं। मीरा को जितना अपनाने का प्रयास किया गया उतनी ही वो दूर होती चली गई। अंजू की उम्र तो ये सब जानने समझने की नहीं थी। पापा जी तो पुरुष थे, इतनी महीन दृष्टि पुरुषों के पास होती नहीं। पर आलोक की माँ धीरे धीरे एक गहरी हताशा में डूबने लगी। वे जब तब बेटे का चेहरा पढ़ती, उन्हें अपने सुख दुख की परवाह नहीं थी। बस वो बेटा बहू खुश रहे, यही उनकी कामना थी। दिन इसी तरह बीत रहे थे, पर एक सुबह वातावरण अचानक खुशनुमा हो उठा। सुबह की चाय के बाद मीरा को जोर की उबकाई आई। बाथरूम से लौटी तो पसीने से तरबतर थी। आलोक तो एकदम घबरा गया, पर मम्मी जी के चेहरे पर अरसे बाद एक मुस्कुराहट तैर गई। बहू की पीठ धीरे धीरे सहलाते हुए उन्होंने दो चार जरूरी सवाल पूछ डाले और तत्काल दोनों की छुट्टी का ऐलान कर डाला। 10 बजे दोनों सास बहू मेडिकल चेकअप के लिए चल पड़ी। शरीर और मन जब निढाल हों तो किसी का भी स्नेह स्पर्श और मनोहार भरा स्वर जादू का सा काम कर जाता है। मीरा का मन भी सास के प्रति कुछ तरल हो उठा, पर सरकारी अस्पताल के गलियारे में बेंच पर बैठकर अपनी बारी की प्रतीक्षा करते हुए उसका मूड फिर उखड़ने लगा था। शादी के बाद उसने भी शिशु जन्म के सपने देखे थे, पर उसकी कल्पना का वर्तमान चित्र से कोई तालमेल नहीं बैठ रहा था। आया ने बड़ी देर बाद बेहद बदतमीज लहजे में जब पहले उसका नंबर और बाद में उसका नाम पुकारा तो जैसे उसे आग लग गई। उस आग में सुलगती हुई वो भीतर दाखिल हुई। सास बड़े उत्साह से सारा ब्यौरा दे रही थी, पर उसने खुद सारे प्रश्नों के उत्तर बड़ी बेरुखी से दिए। डॉक्टर तो फिर सरकारी अस्पताल वाली ही थी, उसने भी सास की मीठी बोली का लिहाज नहीं किया। परिणाम ये हुआ कि अस्पताल से लौटते हुए वो शरीर और मन दोनों से बुरी तरह आहत हो चुकी थी। अपने शरीर में होने वाले इस अंकुरण के प्रति वो अभी ठीक से पुलकित भी ना हो पाई थी कि उसे इस सारे व्यापार से तृष्णा हो गई।
घर लौटकर वो कमरे में पस्त होकर गिर गई। सोच रही थी कि खाने का बुलावा आएगा तो साफ इनकार कर देगी, पर सास ने उसे बुलाया ही नहीं। कमरे में ही गरम गरम उपमा बनाकर दे गई। यही नहीं, 4 बजे पापा जी को भेजकर उसके लिए ताज़ा खस्ता कचौड़ी भी मंगवा दी। इस लाड प्यार के बावजूद उसका मन रूठा ही रहा। आलोक जब दफ्तर से लौटा तब भी वो अलगाई सी बिस्तर में पड़ी हुई थी। झूठी प्लेटें पलंग के नीचे पड़ी भिनभिना रही थीं। उन्हें अनदेखा कर आलोक ने कहा, बधाई हो। मीरा ने करवट बदलकर उसकी ओर देखा। मीरा की आंखों को देखकर आलोक की आंखों में झिलमिलाती दीपमाला भी मलिन पड़ गई। किस बात की बधाई? अब ये भी बताना पड़ेगा। इसमें बधाई की क्या बात है, हर घर में शादी के बाद यही सब होता है। पर मेरे घर में तो ये पहली बार हुआ है और मैं तुम्हारी तरह विद्वान नहीं हूँ कि खुश होने वाली बात पर भी मुंह चढ़ाकर बैठ जाऊँ। ये विद्वान वाला जुमला चुभने वाला था। मीरा ने तिलमिलाकर कहा, मेरे विद्वान होने न होने से क्या फ़र्क पड़ता है, मेरे साथ भी तो वही सब हो रहा है जो औरों के साथ होता है। आलोक सिर धुनकर रह गया। इस औरत को वो शायद कभी समझ नहीं पाएगा। थोड़ी देर में बुझे स्वर में बोला, मम्मी कह रही थी कुछ ज़रूरी टेस्ट करवाने हैं, कब चलना है? सुबह जाना होगा, आप परेशान ना हो, मैं चली जाऊंगी। और सुबह वो सचमुच अकेले ही निकल जाएगी, इसका किसी को भी इल्म ना था। आलोक तो उस समय बाथरूम में था। मीरा ने रसोई में झांक कर सास को इतला दी और चल पड़ी। सुबह सवेरे घर से निकलने का एक कारण ये था कि वो अपनी एक कलीग के साथ छुट्टी की एप्लीकेशन देना चाहती थी। वहाँ से चली तो सीधे डॉक्टर आभा वर्मा के क्लिनिक के पास जाकर रुकी। कॉलेज आते जाते अक्सर ये बोर्ड उसने देखा था, शायद इसीलिए दिमाग में रजिस्टर्ड हो गया था। यहाँ भी शायद वो जल्दी आ गई थी। जब वो डॉक्टर आ गई और डॉक्टर के सामने बैठते ही वो नर्वस होने लगी थी। उसने चुपचाप कल वाला पर्चा डॉक्टर के सामने सरका दिया। डॉक्टर ने पर्चा पढ़ा और प्रश्नार्थक दृष्टि से उसकी ओर देखा। जब वो कुछ न बोली तो पूछा, क्या यहाँ रजिस्टर कराना चाहती हैं? दरअसल before it is too late, मैं अबॉर्शन कराना चाहती हूँ। उसने सारा साहस बटोर कर मन की बात कही डाली। डॉक्टर थोड़ी देर उसे घूरती रही, फिर बोली, आप मैरिड हैं ना? क्या मतलब? वो कानों तक लाल हो आई। बुरा मत मानिए, ये तो अस्पताल है, यहाँ हर तरह के लोग आते हैं। वैसे ये शायद आपका पहला बच्चा है। उनकी नज़र पर्चे पर थी। जी, आपकी एज भी शायद? जी, मेरी लेट मैरिज हुई है। देखिए, पहली प्रेगनेंसी तो हम वैसे भी रिटेन करने की सलाह देते हैं, आपकी एज में तो ये और भी ज़रूरी है। अबॉर्शन तो बहुत बड़ा रिस्क होता है, पता नहीं दूसरा चांस आपको मिले ना मिले।
डॉक्टर की बात अभी पूरी भी ना हो पाई थी कि मीरा शिष्टाचार को ताक पर रखकर उठ गई। वो यहाँ भाषण सुनने नहीं आई थी, वो तो बिना किसी शोर शराबे के इस जंजाल से मुक्त होना चाहती थी। उसे मालूम था कि छुटकारे के और भी तरीके हैं, पर वो उनके फेर में नहीं पड़ना चाहती थी। उसकी छोटी जीजी ने चौथी बार गर्भ ठहरने पर पता नहीं कैसा घरेलू उपचार किया था कि मरते मरते बची थी। उसकी सहेली रत्ना शादी के तुरंत बाद गर्भवती हो गई थी। सास के डर से उसने पता नहीं कैसी कैसी गोलियां खा लीं। गर्भपात तो खैर हुआ नहीं, 9वें महीने बच्चा पैदा हुआ तो ऐसा जैसे किसी ने हड्डियों पर झुलसी हुई खाल चढ़ दी हो। मुश्किल से 8 महीने जिंदा रह पाया था। इसीलिए मीरा इन अघोरी उपायों से बचना चाह रही थी, पर डॉक्टर के रवैये ने उसे दोबारा सोचने पर मजबूर कर दिया। अपनी गाड़ी लेकर वो सड़क पर तो आ गई, पर उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे, घर लौट जाए या कॉलेज चली जाए। वो अभी इसी पशुपेश में थी कि परिचित स्कूटर सामने आकर रुका। आप? वो बुरी तरह चौंकी। जी हाँ, आपका अदना सेवक। सुबह सवेरे कहाँ चली गई थी? अब सीधे तुम्हारे कॉलेज जा रहा था, नज़र आ गई तुम सामने ही। लेकिन इस तरह मेरा पीछे करने की क्या ज़रूरत थी? मीरा थोड़ा झुंझलाई। आलोक बोला, आपकी सास को आपकी चिंता हो रही थी, इसीलिए आपके पीछे आया। क्या प्रॉब्लम थी? क्लिनिक के सामने इस तरह खड़े होकर बात करना मीरा को कुछ अजीब लगा। चलो चलकर कुछ खा लेते हैं, आलोक उसकी परेशानी को भांपते हुए बोला। काफ़ी दूर जाकर उन्होंने एक रेस्तरां चुना जहां कॉलेज की छात्राओं के आने की संभावना कम थी। टेबल पर बैठते हुए आलोक ने कहा, तो डॉक्टर ने क्या कहा? मीरा बोली, डॉक्टर को क्या कहना था, जो कहना था मैंने ही कहना था। मैं अबॉर्शन करवाना चाहती हूँ। क्या? आलोक तो एकदम सकते में आ गया। सरकारी अस्पताल में बच्चा जनने से तो अच्छा है बच्चा पैदा ही ना किया जाए। क्या सिर्फ यही कारण है? आलोक ने पूछा। मीरा कुछ ना बोली। अपने मन को वो खुद भी ठीक से जान न पाई थी। आलोक को क्या बताती। देखो, सरकारी अस्पताल का तो ऐसा है। बड़ी देर बाद आलोक ने बात शुरू की। मम्मी के अपने बच्चे भी वहीं हुए, मंजू को भी वहीं दिखाया, इसीलिए वो तुम्हें वहाँ ले गईं। पर ज़रूरी तो नहीं कि हमारा बच्चा भी वहीं हो। मसलन जिस अस्पताल में तुम अबॉर्शन करवाना चाहती हो वहाँ बच्चे का जन्म भी तो हो सकता है। डिलीवरी सारी समस्याओं का अंत तो नहीं, बल्कि वो तो शुरुआत है। क्या हम एक नई जिम्मेदारी लेने के लायक हैं? मीरा बोली। तुम तो हो, मेरी बात जाने दो, आलोक ने कहा। मैं भी इस समय जिम्मेदारियां बढ़ाना नहीं चाहती। आलोक थोड़ी देर तक उसे देखता रहा, फिर बोला, जैसी तुम्हारी मर्जी, लेकिन एक रिक्वेस्ट है, मेहरबानी करके कहीं अकेले मत चली जाना। हाँ, एक बात और, मम्मी से अभी इस विषय में बात मत करना, मैं बाद में उन्हें समझा दूंगा।
उस दिन इस विषय पर फिर दोनों में कोई बातचीत नहीं हुई। पर अगली सुबह आलोक उससे भी पहले तैयार हो गया। मीरा से कुछ भी पूछे बिना उसने घर में ऐलान कर दिया, मम्मी आज हम लोग जरा जल्दी निकल जाएंगे, डॉक्टर के यहाँ होते हुए जाना है। इस घोषणा के बाद पूरा घर हरकत में आ गया। पापा जी ने अपना नहाना कैंसिल करके मीरा के लिए बाथरूम खाली कर दिया। अपना पूजा पाठ अधूरा छोड़कर मम्मी पराठे बनाने लगी। जब तक मीरा नहा धोकर तैयार हुई, अंजू कमरे में 2 प्लेटें लगा चुकी थी। चलते समय उसने जैसे ही अपनी गाड़ी की चाबी उठाई, आलोक ने टोक दिया, इस समय मेरे साथ चलो, लौटते समय ना होगा तो टैक्सी कर लेंगे। अब इस तरह आंखें फाड़कर क्या देख रही हो? लौटते समय तुम क्या ड्राइव करने की स्थिति में रहोगी? वो बुरी तरह झेप गई। आलोक ठीक कह रहे थे, लौटते समय पता नहीं क्या दशा हो। उसके लिए तो ये पहला अनुभव था। कैसा लगता होगा अपने शरीर के एक अंश को कहीं होम कराना। वो चुपचाप आलोक के साथ चल दी। स्कूटर पर बैठते हुए उसने आलोक की तरफ देखा, कैसे मनोयोग से वो स्कूटर चला रहा था। कल रेस्तरां में जब उससे वो बेतुकी बात कह रही थी तो ये शख्स कितना टूट गया था। आज उसके माथे पर शिकन तक नहीं। उसने एक बार भी तो नहीं कहा कि वो अपने फैसले पर पुनर्विचार कर ले, बल्कि खुद आगे बढ़कर सब कुछ करवाने पर तुला है। डॉक्टर आभा मीरा को पसंद नहीं आई थी, इसलिए आलोक से उसने किसी दूसरी डॉक्टर के पास चलने को कहा। वो किसी दूसरे डॉक्टर के क्लिनिक में पहुंचे, अंदर गए। डॉक्टर ने कहा, कहिए। मीरा बोली, वो क्या है कि अभी आते आते एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया, डर है कि कहीं कुछ। कितने दिन हो गए प्रेगनेंसी को? डॉक्टर ने पूछा। यही कोई 7 वीक्स। वैसे कुछ होना तो नहीं चाहिए, फिर भी चलिए देख लेते हैं। जैसे ही वो दोनों भीतर जाने के लिए उठी, आलोक ने टोक दिया, मैडम ये नर्वस हो रही हैं, इसलिए सच बोलने से हिचक रही हैं। दरअसल हम लोग यहाँ प्रेगनेंसी टर्मिनेट कराने आए हैं। डॉक्टर ने चकित होकर एक बार मीरा की ओर देखा, फिर आलोक से पूछा, आपके पहले कितने बच्चे हैं? This is the first one. फिर हमारी कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं। क्या आपकी वाइफ भी यही सोचती हैं? मीरा बुत बनी खड़ी रही, उसने कोई जवाब नहीं दिया। डॉक्टर ने कहना शुरू किया, देखिए मिस्टर, मर्द के लिए बच्चा पैदा करना एक शगल हो सकता है, पर औरत के लिए it is much more than that. It is not only physical attachment, it is an emotional involvement also. औरत के लिए बच्चा क्या होता है आप मर्द लोग कभी नहीं समझ पाएंगे। खासकर इस उम्र में पहले बच्चे को खोने का दर्द तो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। मैडम, हम लोग घर से खूब सोच समझ कर ही निकले थे। आप तो मुझे बस इतना बता दीजिए कि मुझे कहाँ कहाँ साइन करने होंगे और ये भी कि खर्चा कितना आएगा, ताकि मैं पैसों का इंतज़ाम कर सकूं।
ये सब तो बाद की बातें हैं, पहले मैं चाहूँगी कि आप लोग घर जाकर अच्छी तरह सोच विचार कर लें। 4-5 दिन में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फिर आप जैसा चाहें। मैं तो यहाँ क्लिनिक खोलकर बैठी ही हूँ, आप कभी भी आ सकते हैं। दोनों बाहर निकल आए। सड़क पर आते ही आलोक गुर्रा कर बोला, ये क्या पागलपन है, तुमने तो डॉक्टर की नज़र में मुझे विलेन ही बना डाला। मीरा बोली, पता नहीं क्यों ये बच्चा मुझे कुछ अपना अपना सा लगने लगा है और मुझे इस बच्चे से बेइंतहा नफरत हो गई है। आलोक ने कहा, नफरत? मगर क्यों? क्योंकि ये हमारे प्यार की निशानी नहीं है। प्यार तो हमारे बीच कभी था ही नहीं। तुम सिर्फ मजबूरी निभाती रहीं और मैं उसे तुम्हारा एहसान मानकर झेलता रहा। इस रिश्ते को कोई भी नाम दिया जा सकता है सिवाय प्यार के। मीरा हतबुद्ध सी पति को देखती रही। मैं समझ गया था कि सरकारी अस्पताल का तो बहाना था, उस बहाने तुम स्थितियों का मखौल उड़ा रही थी। आक्रोश जताने का तुम्हारा ये अपना ढंग था। जिस समय तुमने अबॉर्शन की बात सोची होगी, तुम्हारी नफरत शायद अपने चरम पर होगी। मीरा ने सिर झुका लिया। मीरा, हम लोग अमीर नहीं हैं, कभी भी नहीं थे, पर धन के अभाव को हमने परस्पर प्यार से पूरा किया है। मेरी माँ ने ये घरौंदा स्नेह के धागों से बुना है। उसने तुम्हें भी अपने में समो लेना चाहा, तुम्हारी संतान को भी वो ममता से अंक में भर लेंगी। पर मैं अपनी माँ के साथ छल नहीं करना चाहता। किसी की नफरत का अंश गोद में लेकर वो ममता के ऊब डूब होती रहें, ये मुझे कभी अच्छा नहीं लगेगा। आलोक अपनी बात समाप्त करके घड़ी की ओर देखने लगा और बोला, 11 बज चुके हैं, क्या इरादा है? घर जाओगी या कॉलेज? स्कूटर से छोड़ दूं या ऑटो से चली जाओगी? उसका स्वर इतना निरपेक्ष था कि मीरा सिहर उठी। और आप? मैं तो सीधे दफ्तर जाऊंगा, एक दिन की छुट्टी जाया करने में क्या तुक है? आप दफ्तर जा रहे हैं? हाँ, तुम्हें कोई काम है? काम क्या होगा, बस यही कि जाने से पहले ज़रूरी कागज़ों पर साइन करते जाइए। मेरी छुट्टी का तो आज तीसरा दिन चल रहा है। साड़ी का पल्लू मुंह में ठूस कर वो नर्सिंग होम के कॉरिडोर में अंतर्ध्यान हो गई। तो दोस्तों, ये कहानी थी मालती जोशी की लिखी, जिसका नाम था रेतमहल। मीरा का फैसला सही था या गलत, आलोक ने सही किया या गलत, तो मीरा का साथ देकर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक करना, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं अगली किसी नई कहानी में।